हलो दोस्तों नमस्कार आप सभी लोग का स्वागत है हमारे यूटीब चानल में दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है सिक्षण प्रगर्ती उद्देश अभिलक्षण एवं मुलभुत आवशकता हैं दोस्तों ये टॉपिक थोड़ा लंबा होने वाला है इसलिए धैरे पूर्वक इस वीडियो का अवलोकन कीजिएगा तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों हमारा आज का टॉपिक है सिक्षण प्रगर्ती उद्देश अभिलक्षण एवं मुलभुत आवशकता है सबसे पहले सिक्षण क्या है इसके बारे में समझ लेते हैं दोस्तों जो सिक्षण है दोस्तों वो अंग्रेजी भासा के सब्द टीचिंग से बनाएं ठीक है ना टीचिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों सिखाना ठीक तो अगर हम बात करें सिक्षण की तो लक्षे को साथते हुए किसी को सिखाना ही दोस्तों सिक्षण कहलाता है वैसे अगर देखा जाए तो दोस्तों सिक्षण की दो परिभासाएं हैं एक संकुचित अर्थ में एक होती है असंकुचित अर्थ में यानि की व्यापक में ठीक है ना संकुचित और व्यापक आप इसको भी ध्यान में रखेंगे ठीक अगर हम बात करें दोस्तों संकुचित अर्थ में तो सिक्षण के संकोचित अर्थ का मतलब होता है स्कूली सिक्षा से जो आपको स्कूल में मिलती है यानि कि जिसमें अध्यापक के द्वारा बालक को एक निश्चित स्थान पर विशिष्ट वातावरण में उसके विवार में पाठ्यकरम के अनुसार परिवर्तन किया जाता है ठीक है ना यानि कि एक निश्चित स्थान होगा वो निश्चित स्थान कौन सा होगा दोस्तों स्कूल होगा ठीक है ना एक विशिष्ट व्यातावरण होगा और पाठ्थे करम के अनुसार उसके व्यावार में परिवर्तन किया जाएगा तो जो प्राचिन काल की जो सिक्षा थी दोस्तों वो इसी टाइप की थी ठीक है ना यानि कि उसमें सिक्षन इसी तरीके से किया जाता था लेकिन अगर हम आज के यानि यी व्यापकर्थ में देखें तो व्यापकर्थ में दोस्तों सबी चीजे सामिल कर ली जाती है जो व्यक्ति अपने पूरे जीवन में सीखता है यानि कि अगर हम सिक्षण के व्यापकर्थ की बात करें तो इसमें अपचारिक, अनपचारिक, नि और नो द्वारा सीखता है ठीक है तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों अगर हम सिक्षण को की प्रकरती की तो दोस्तों इसको 3 द्रूविय तुस्तों 3 द्रूविय अमाना गया है यानि कि अ दोस्तों बात करते हैं पाथे करम की बारे में, पाथे करम के बारे में भी डिसकस करना काफी important हो जाता है, दोस्तों दो तरह की चीजें होती है, एक होता है पाथे करम, आप इसको ध्यान में रखेंगे पाथे करम, और एक होता है पाथे विवरण, ठीक है, तो एक होता है पा बात करेंगे दोस्तों तो किसी तरह की सिक्षा एवं प्रसिक्षण के लिए निर्धारित विश्यों उपविश्यों एवं सम्मंदित सामगरी का विवस्थित एवं सार रूप में प्रस्तुती पाठे विवरेंड कहलाती है देखे आप इसको समझ ये कि जितने भी आपका सि सम्मंदित सामगरी है यानि कि जो भी हम उसके लिए यूज करेंगे बुक का यूज करेंगे ठीक है न तो उसका अगर सार रूप में प्रस्तुती होगी तो वो सिलेबस कहलाएगी जैसे कि आप एल्टी का सिलेबस देख रहे है न तो उस पर आपका क्या है कि सिक्षण पर सिक्षण के लिए निर्धारित विसे हैं कुछ टॉपिक्स हैं ठीक है न और उसके लिए आप जो भी सम्बंदित सामगरी है उसका व्यस्तित और सार रूप में प्रयोग करें तो वो सिलेबस लेकिन दोस्तों अगर हम पाथिकरम की बात करें तो पाथिकरम का मतलब दोस्त जितने भी प्रमुक कारें हैं जो की बालकों को सिक्षा प्रदान करने से सम्बंदित हैं उनके लिए पाथिकरम का इस्तमाल किया जाता है कहने का मतलब यह है कि विद्याले का प्रमुक कारें बालकों को सिक्षा प्रदान करना होता है और इसको पूर्ण करने के लिए वहा क्या बोलते हैं इंगलिस में करिकुलम बोलते हैं जो करिकुलम सब्द की उत्पत्ती है वो दोस्तों लेटिन भासा के सब्द कुरेर से हुई है ठीक है ना कुरेर का मतलब होता है दोड का मैदान तो पाठे करम बालक के लिए उस दोड के समान है जहां बालक सिक्चा के उद् उदेशे की प्राप्ति है तो दोड के दोड में भाग लेता है तो काफी अच्छा है इसके अलावा एक और डेफिनेशन है जिससे जो की काफी इंपोर्टेंट है कनिंगम की डेफिनेशन है कि पाठेकरम कलाकार यानि की जो सिक्षक है के हाथ में एक साधन है जिससे वो अप है काफी important ड़ी है कभी exam में आ सकती है तो इस तरह के सम कह सकते हैं दोस्तो जो पार्ठे करम वह सादन है जिसके दौरा सिख्षा वह जीवन के लक्षों की प्राप्ति होती है ओके तो दोस्तों अगर हम बात करें पार्ठे करम की विसेश्थाओं की बारे में तो दोस्तों पार्ठे करम हमेशा flexible यानि की लचीला होना चाहिए पार्ठे नेतिक मुल्यों पर आधारित होना चाहिए इसके अलावा पार्ठे करम हमेशा पूरू ज्यान पर भी आधारित होना चाहिए तो ये काफी सारी विसेष्टा हैं इनको आप ध्यान में रखेंगे कि पार्टे करम लचीला हो, सामाजीक अवश्यक्ताओं के अनुसार हो अभ्यास पर आधारित हो, पूरू ज्यान पर आधारित हो मांसिक स्थर के अनुसार हो और नैतिक मुल्यों पर आधारित होना चाहिए अब दोस्तों हम बात करेंगे सिक्षण के सामाने सिधानतों के बारे में जो की काफी important है डिसकस करने दोस्तों तो सिक्षण के सामाने सिधानत मैंने यहां पर लिखे वे हैं इनको हम एके करके दोस्तों डिसकस करते वे चल जाएंगे मैं बहुत जल्ली से इनको डिसकस करने का प्रयास करूँगा सबसे पहला आता है माईवटिक सिद्धान देखे दोस्तों इस सिद्धान के प्रतिपादक थे सुकरात लेकिन जब आत्मा जनम लेती है तो वह इसे भूल जाती है तो अब जो सिक्षक है वो क्या करता है कि छातरों से प्रस्न पूछता है जिससे कि उनका भूलावा जन फिर से चेतनमस्तिक्स में आ जाए तो कहने का मतलब यह है कि आप ग्यान की अनुभूती आपके अंदर पहले से ही होती है लेकिन जब आप जनम लेते हैं तो आप उस सभी ग्यान को भूल जाते हैं तो सिक्षा क्या करता है उस भूलेवे ग्यान को प्रतस्मर एवं अभी ग्यान द्वारा प्रश्णों के माध् से फिर से चेतन मस्तिक्स में ले आता है ठीक है न तो यानि आपका जो भूलावा ग्यान है वो चेतन मस्तिक्स में आ जाता है प्रश्णों के माध्यम से तो यही है मायवटिक सिध्धान, मायवटिक थियोरी ठीक हो गया इसके बाद अगला आता है दोस्तों संप्रेशन सिध तो इस सिध्धान में सिख्षक द्वारा सूचनाओं तथियों और विचारों को छात्रों तक भासा की साहिता से संप्रेशित करता है ठीक है ना आप इसको ध्यान में रखेंगे कि संप्रेशन का तो अर्थी यह होता है ना कि जो सूचनाएं हैं तथियों विचारों का एक त उसके लिए संप्रेशन कॉसल यानि कि जो संप्रेशन सिधान्त काफी important हो जाता है ध्यान रहे कि जो संदेश प्राप्त करने वाला है संदेश को उसी अर्थ में ले जिसका अर्थ उसके पास भेजा गया है तो इससे पता चलेगा कि आपका जो संप्रेशन कौसल है यानि कि आपके पास जो विचारों को संप्रेशित करने का जो आपके पास टेक्नीक है वो अच्छी है यानि कि आपका जो सिक्षान है वो प्रभावी है ठीक है ना तो इसके लिए आपको क्या चाहिए यानि प्रतिक्रिया दे रहा है तो इसका मतलब है कि वो आपका जो संप्रेशन है वो प्रभावी है यानि कि अगर वो सही प्रतिक्रिया दे रहा है ठीक है ना? तो इसमें आपका क्या है इंटरेक्टिविटी यानि अन्ता क्रिया इसमें ज़्यादा important हो जाती है तो आप समझ में कहें संप्रेशन सिध्धान यानि की communication theory इसके बाद आता है दोस्तों अगला परिवर्तन सिध्धान यानि की molding theory देखे molding का मतलब क्या है किसी को एक तरीके से बदलना ठीक है ना तो हम कहते हैं इसको mold कर दिया तो यानि की जिसे दोस्तों इस सिध्धान्त में होता है कि जो चात्र है उनके व्यावारों में अपेक्षित परिवर्तन लाया जाता है किसके दौरा सिख्षक के दौरा तो इसमें होता है कि जो अध्यापा के चात्र है इनके जो उसमें अपिक्षित परिवर्टन लाना है वो परिवर्टन इनमें लाया जा सकता है तो इसको क्या बोलता है । Molding Theory यानि की परिवर्टन का सिध्धान इसके बाद निकी दोस्तो अगला आता है परसपर पूस्ताच का सिध्धान यानि की Mutual Inquiry Theory दोस्तों इस सिध्धान के अनुसार अध्यापक का कार्य कक्षा में सिक्षण नहीं बलकि अधिगम के लिए परिस्तितियां पैदा करना होता है यानि कि जो सिक्षण है वो सिक्षण कार्य नहीं करेगा बलकि वो अधिगम यानि सीखने के लिए परिस्तितियां पैदा करेगा तो वो चात्रों को इस तरह के से गाइट करेगा कि वो स्वैम समस्या के समाधान तक पहुँच जाएं ठीक तो जो अध्यापक है चात्र हैं वो दोनों आपस में क्या करेंगे पूस्ताज करेंगे परिचर्चा करेंगे और इस तरह के से सिक्षन कारिय वो आगे को बढ़ता है तो आप समझ में परसपर पूस्ताज का सिध्धानत क्या है कि इसमें हम ज्यादातर क्या करेंगे इसके बाद दोस्तों काफी important सिद्धानत है जिसको बोला जाता है क्रिया सिल्ता का सिद्धान यानि कि principle of activity देखे दोस्तों इसका सिद्धानत यह कहता है कि जो अध्यापक है उसको हर पार्ट में चात्रों को कुछ न कुछ क्रिया करानी चाहिए क्यूंकि करके सीखने वाला कभी भी भूला नहीं जा सकता ठीक है न दोस्तों तो यहां बर आपको पार्ट से संबंदे चात्रों को कुछ न कुछ क्रिया जरूर करानी चीए देखे दोस्तों क्रियाएं दो प्रकार की होती है एक होती है सारे रिक और एक होती है मानसिक सिक्षण में इन दोनों क्रिया से पढ़ेंगे तो शायद आप भूल जाएं या मैंने आपको अगर मैं आपको कोई कहानी पढ़ाऊं तो आप हो सकता है कि दो साल बाद उसको भूल जाएं लेकिन सपोच को रहा आपने कोई क्रिया सीखी एलाई का अपने साइकल चलाना सीखा तो आप भी पार्ट से संबंदित क्रिया करने से है, तो क्रिया जितना आदमी करेगा, वो ज्यादा सीखेगा और इसके द्वारा जो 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 ज्जान होगा, वो हमेशा इस्ताई रहेगा, इन चीजों को ध्यान में रखना है ठीक है ना इसके बाद आता है दोस्तो रूची का सिद्धान यानि की principle of interest दोस्तो इस सिद्धान के अनुसार सिक्षन तबी किया जाए जब छात्रों की उसमें रूची हो और अगर उसमें रूची नहीं है तो सिक्षन से पूर्व आप क्या करें रूची को पैदा करें तो कक्षा में चात्रों के अंदर रूची अगर आप पैदा करेंगे तबी जाके जो चात्र हैं वो क्या करेंगे आपके सिक्षन में प्रतिभाग करेंगे कहने का मतलब है वो interactivity वहाँ पर अपने आपी बढ़ जाएगी तो आप रूची कई तरीके से पैदा कर सकते हैं यानि कि आप चात्रों को उनके जीवन के लक्षे को समझाएं ठीक आप चात्रों को पंड़ने में आप उनकी जिग्यासा पैदा करें ठीक है ना पाट का अगर आप उद्देश्य बता दें कि इसका उद्देश्य अगर सपस्ट हो तो भी उनमें रूची जागेगी ठीक ह तो इससे काफी क्या होता है कि अपने आपी जो आपका सिक्षण है वो क्या बन जाता है रूची कर बन जाता है अगर आप सिक्षण सायक सामगरी का प्रयोग करेंगे तो अपने आपी उससे क्या होता है पाट क्या बन जाता है रूची कर बन सकता है तो इसको बोलते हैं दोस विट लाइफ देखे चात्र अपने स्वैम के जगत में जीता है तो यह उनी विस्यों और क्रियाओं में दोस्तों रूची लेगा जिसका उसके जीवन से सीधा संबंदो ठीक तो अगर कोई भी विस्य को अगर हम चात्रों के जीवन से जोड़ कर पढ़ाएं तो वे हमेशा उसमें क्या लेंगे दोस्तों इंटरस लेंगे ठीक है ना और उसको आसानी से वो टॉपिक समझ में भी आ जाएगा ठीक तो इसमें होता है कि चात्र अपने पुराने अनुभव के संग नए अनुभव को जोड़ लेता है ठीक है ना और नए अनुभव उसके पुराने अन logic है देखें जो आपका उद्देश्य है यानि कि जो सिख्षा के उद्देश्य है उनी के अनुसार पाटे सामगरी का चैन किया जाए पाट में कुछ ऐसी चीजे भी हो सकती हैं दोस्तों जो की उस पर चात्रों के लिए बेकार हो तो आप ऐसी पाठे सामगरी का उपियो क्यों करेंगे तो उचित पाठे सामगरी का चैन करना ही इस चैन सिद्धान्त का बेसिक है समझ में आए आपको तो इसलिए आपको क्या करना है कि अध्यापक को यानि कि छात्रों के स्तर और उनकी रूची और उद्देशों को ध्यान में रखकर ही हम कह सकते हैं सामागरी का चैन करना होता है जिससे कि वह जो सामागरी है वो चात्रों के लिए एक तरीके से सार्था को ठीक है ना यानि कि वो उससे उनको काफी कुछ सीखने को मिले तो यहांपर सिट चैन का सिद्धान यानि कि प्रिंसिपल आफ सेलेक्शन का यही मतलब है इसके बाद अगला नियोजन का सिद्धान यानि कि प्रिंसिपल आफ प्लाइनिग देखे दोस्तों अगर कोई भी सिक्षक है वो पार्ट को पढ़ाना चाता है तो उसको पार्ट पढ़ाने से पहले अपने लेसन की पूरी योजना बना लिनी चाहिए ठीक है न, तो समझ मा रहा है कि अगर आप कोई भी पार्ट पढ़ाना चाहते हैं तो आप उसके लिए पहले क्या करेंगे, प्लाइनिंग करेंगे न, तो बिना प्लाइनिंग के अगर आप पढ़ाएंगे तो आपका सिक्षन कभी भी प्रबावी हो सकता है, कभी भी नहीं हो सकता है जब तक दोस्तों आप लोगों ने planning नहीं करी है अगर कोई भी part को पढ़ाने से पहले तो हो सकता है कि सिक्षन कारे के दौरान कोई भी एक समस्या आपके सामने आ सकती है और आप उस समस्या का समाधान ना ढून पाएं तो जब आप पूरी तरह से planning करके teaching करने आते हैं तो आप क्योंकि आपने उस पर planning की भी है तो आपके सामने कोई भी अगर समस्या आ जाए तो आप अपने अनुभाव के आधार पे उसको समस्या का आप क्या कर सकते हैं हल निकाल सकते हैं तो इसलिए इसको बोलते हैं नियोजन का सिध्धान इसके बाद अगला आता है विभाजन का सिध्धान यानि कि प्रिंसिपल ओफ डिविजन अब देखें दोस्तों प्रिंसिपल ओफ डिविजन का क्या मतलब है डिविजन का अर्थ ही क्या होता है दोस्तों तोलना þीक है न तो आप क्या करेंगे पार्थ के प्रस्तुती करण से पूरु अध्यापक को पूरे पार्थ को आप क्या करेंगे छोटी-छोटी इकाई yu Banana में बांट लीजे यानि की छोटी-छोटी पूची कर हो जाता है ठीक है ना और हमेशा ध्यान में रहें कि जब आप इसको पढ़ा रहे हैं तो एक यूनिट को दूसरी यूनिट से कनेक्ट करना ना भूले तो वो भी आवश्यक हो जाता है तो इसको क्या बोलता है दोस्तो विभाजन का सिद्धान यानि कि आपने पार्ट है पार्ट को आपने छुटी-छुटी एकाईयों में तोड़ देना है जिससे की छात्र उसको आसानी से समझ सके इसके बाद आता है दोस्तो निश्चित लक्षे का सिद्धान यानि कि प्रिंसिपल ऑफ डैफिनिट एम देखिए दोस्तो इस सिद्धान के अकॉर्डिंग अगर आपके सामने कोई पार्ट है तो उस पार्ट को पढ़ाने से पहले आपको अपने उद्धेशे को स्पस्ट करना चीए और उन उद्धेशों के अनुसार ही आगे की रणीती बनानी चीए यानि की आगे का सिक्षन कारिये दोस्तों करना चाहिए क्योंकि अगर आपके सामने स्पस्ट उद्धेशे है तो उसी के अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे टीचिं करेंगे और चातरों को भी इस पार्ट के या जो पार्ट आप पढ़ाना चाहते हैं उनके उद्धिशों के बारे में समझा पाएंगे ठीके ना तो अब जब छात्रों के सामने उद्धेशे स्पस्ट हो जाएगा तो फिर वो क्या करेंगे उसको यानि उस लक्षे को पाने के लिए प्रयासरत रहेंगे समझ में आ रहा ना तो निश्चित लक्षे का सिध्धानत यही कहता है दोस्तों कि आपको पार्ट को पढ़ाने से पहले आपके सामने जो भी उद्धेशे है वो स्पस्ट कर लेना चाहिए और उस उद्धेशे के अनुसार ही आपको आगे की रणनीती या आगे का सिक्षन कार्य करना चाहिए इसके बाद आता है दोस्तों अगला दोहराने का सिध्धान यानि की प्रिंसिपल अव रिविजन तो इस सिध्धान के अकॉर्डिंग क्या होगा दोस्तों जो भी आप छातरों को पार्ट पढ़ाएं उनको अवश्य क्या कर लें दोहराएं क्योंकि आप उनको कम दोहराएं उनको ज्यादा दोहराने से कोई फायदा नहीं है तो आप देखिए जैसे अगर आप दोहराने का सिध्धान का अगर अनुपालन करें तो ग्रह कारे भी इसी के अंतरगत आता है क्यों दिया जाता है ग्रह कारे ग्रह कारे इसी लिए दिया जाता है ताकि जो पार्ट है उसको बच्चा ना भूले यानि कि वो दोहराने के सिध्धानत के अंतरगत आता है ठीक है इसके बाद लोगतांत्रिक व्यवार का सिध्धान यानि कि प्रिंसिपल ओफ डेमोक्रेटिक डेलिंग तो इसमें हमेशा जो कक्षा है उसमें चात्रों के प्रत इनको भी अपनी अभिवेक्ती का यानि कि जो वो कहना चाहरे है उसका भी संपूर्ण अवसर देना चाहिए तो इसका मतलब यह है कि आप क्या करेंगे जब आप टीचिंग करेंगे तो उसमें आप चात्रों की सायता एवं सायोग से पाठ को आगे करेंगे तो आप उनसे प्रश्न पूछेंगे आप उनके प्रश्नों के उत्तर की डिमांड करेंगे ठीक है ना और समझ मारा ना तो इसमें आपको क्या है क्या करना है कि आपको छात्रों से प्रश्न पूछना यानि कि उनको भी उनको भी पूरा क्या देना है संबान देना है ठीक है ना तो इससे हो प्रभुत तो आदी मैं क्या होता है दो उसी कि जो सिख्चा एते भी पढ़ाता रहता है और चात्र के वल सुनते रहते हैं तो ऐसा नहीं होना ज़ित लोक तांत्रिक व्यवार का मतलब ही है कि आप ने चात्रों से प्रशन पूछने हैं चात्र आप से भी प्रस्न पूछ सकते हैं ठीक है ना और अगर आपको लगता है कि कुछ आपके पार्ड में कुछ अलोशनात्मक तत्य हैं तो आप छातरों को भी आमंतरत कर सकते हैं कि भई देखिए इस पार्ड में ये चीज़े हैं तो आपकी क्या अलोचना बनती है तो इससे होता गय है कि वो भी खुले प्रकार से अपनी अभीविक्ति करते हैं उनको भी अभीविक्ति की स्वतनता मिलती है और उससे उनका भी confidence बढ़ता और आपका भी confidence बढ़ेगा ठीक है ना तो इसको बोलते हैं लोगतांत्रिक व्यवार का सिध्धान्त तो ये थे दोस्तों सिक्षा के सामान्य सिध्धान्त यानि कि सिक्षण के सामान्य सिध्धान्त अब बारी आती है दोस्तों सिक्षण के ज्यानात्मक सिध्धान्त की यानि की cognitive theory of teaching देखे दोस्तों इस सिध्धान के परतिपातक गेज है तो उनका मानना ये था कि दोस्तों सिक्षण का कोई एक सिध्धान्त सिक्षा के उद्देशों की पूरी पूर्ती नहीं कर सकता है ठीक है ना तो इसलिए सिक्षण के बहुत सारे सिध्धान्तों को मिला कर ही सिक्षण का कारे किया जाना चीए ठीक है तो जो गेज हैं, गेज ने हम कह सकते हैं जो सिक्षन का विसलेशन है वो चार आधरों पर किया है उन्होंने माना है कि देखिए क्या होने चीए सबसे पहले सैक्षिक उदेश, सिक्षन क्रियाएं, अधिगम सिद्दान और अधिगम के तत्व तो अब इनके बारे में थोड़ा सा डिसकस कर लेते हैं देखिए दोस्तों आप सबसे पहले से बात करते हैं सैक्षिक उदेशे की, यानि कि दोस्तों के जो सैक्षिक उदेशे होते हैं उनको मानव व्यवार के तीन पक्षि क्या होते दोस्तों ग्यानात्मक भावात्मक और मनोयगात्मक आधार पे दोस्तों 18 स्तरों पे बाटा जा सकता है दोस्तों ये है गेज का मानना ठीक है ना तो इस प्रकार के अगर आपने उद्देशों की प्राप्ति करने के लिए आप आपको दोस्तों क्या करना पड़ेगा विभिन सिध्धानतों की आवशक्ताएं पड़ेगी जो अभी अपने सारे सिध्धानतों पड़े ना तो सैक्षिक उद्देशियों को पाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा बहुत सारे सिध्धानतों की आवशक्ता पड़ेगी तो आप इसके बाद आता ना यानि कि विसिस्टी क्रियाँ की आवशक्ता पड़ेंगी इसके बाद आती है सिक्षन क्रियाई तो अब देखिए होता क्या है शिख्षक को क्लास में अनेक प्रकार की क्रियाईं करने पड़ती है जैसे कि आप ऐजे philosopher काम करते हैं आप ऐजे परामर्ज देने वाला काम करते हैं अनुदेशात्मक ठीक ना और प्रबंद सम्मंदी मैनेजबेंट भी देखते हैं और आप इसके बाद कॉपियां भी चेक करते हैं यानि कि मुल्यांकन क्रियाएं भी करते हैं तो इस प्रकार के सिक्षण के लिए भी क्या होते हैं बहुत सारे सिध्धान्त की आवश्यक्ता परती हैं और तब ही जाके क्या होंगी वो सिक्षण क्रियाएं पूर्ण हो पाएंगी तो आपको समझ मारा ने कि गेज का क्या माना था कि सिक्षण का कोई एक सिध्धान सिक्षण के उद्धिश्यों की पूर्टी नहीं कर सकता है तो यहां पर उसने बताया कि जो चार अव्यव हैं इन आधारों पर सिक्षण का विस्टलेशन किया जा सकता है तो सिक्षण का विस्टलेशन आप निम्रचार के अकॉर्डिंग कर सकते हैं तो यानि सिक्षण क्रियाओं के लिए भी आपको बहुत सारे सिध्धान्तों की अवश्यक्ता होगी इसके अलावा आता है अधिगम सिध्धान्त ठीक है अब अध्यापत की जो क्रियाएं हैं वही दोस्तों क्या करती हैं अनुकूल अधिगम परिस्थितियां पैदा करती हैं तो जितनी भी आपकी जो क्रियाएं होती हैं तो वो क्या होती है, मनोवग्यनिक और सामाजिक सिध्धान्तों पर आधारित होती है, तो बहुत सारे जो अधिगम सिध्धान्त हैं, वो ही क्या करते हैं, अनेको सिख्षण सिध्धान्तों को जनम देते हैं, तो यानि कि आपको अधिगम सिध्धान्त हैं उनकी अगर आपने पूर्ती करनी हैं तो आपको अनेक सिख्षन सिध्धान्तों की आवश्यक्ताएं होंगी इसके बाद अधीगम के तत्व, अधीगम के दोस्तों क्या होते हैं, चार तत्व होते हैं, इसको आप ध्यान में रखेंगे, सबसे पहला आता है तड़प, यानि ड्राइव, अनुकरिया, रिस्पॉंस, अनुबोदक क्यूँ, और इसके अलावा आता है पुनरबलन, यानि क reinforcement, तो इन चारों के लिए भी दोस्तों क्या होती है, अलग-अलग सिक्छन सिधानतों की आवश्यक्ताएं होती है, तो दोस्तों ये था आपका सिक्छन का ज्यानात्मक सिधानत, ऊके, तो इस प्रकार से दोस्तों, gauge है, उन्होंने क्या बताए कि, अपने सिधानत में तो किया दिया यानि कि अगर आप जो सारी सिक्षण क्रियाएं हैं आपकी वो क्या करती है दोस्तो पाठे वस्तू के बोध को बढ़ाने का कारे करती है ठीक है न तो इस प्रकार जो आपकी जो सिक्षण है उसकी प्रकरती क्या बन जाती दोस्तो ग्यानात्मक बन जाती है इस इसलिए इस सिध्धान को क्या बोलाता है cognitive यानि कि सिक्षण का ज्यानात्मक सिध्धानत है यानि कि दोस्तों जितनी भी आपके सिक्षण करिया है उससे आपको पाथे वस्तू का बोध होता है तो इनका सीधा सीधा सही मानना था कि इसलिए इन्होंने दोस्तों कि इसको क्या आते हैं देखिए सबसे पहला आता है अभी प्रेरिणा का सिद्धान यानि की principle of motivation तो दोस्तों इसमें क्या होगा जो अध्यापक देखिए दोस्तों इसमें क्या होगा कि जो अध्यापक अपने सिस्यों को ज्यान प्राप्त करने के लिए अभी प्रेरित करने में यानि कि उनको मोटिवेट करने में सफल हो जाता है तो उसका सिक्षन का काम बहुत ही आसान हो जाता है तो इसमें अगर आप छात्रों की जिग्यासा को बढ़ाएं उनकी प्रसंसा करें कभी निंदा भी करनी पड़ती है और अगर आप सायक सामगरी को सई सामय पर प्रयोग करें तो आप छात्रों को अभी प्रेरित कर सकते हैं यानि कि उनको मोटिवेट कर सकते हैं तो अभी प्रेरिना का सिध्धान देखते हैं किसे कैसा सिध्धान थे दोस्तों सैकलोजीकल सिध्धान थे यानि कि सिक्षन का आपक और और एक तरीके से जब टीचिंग है वो उनके लिए क्या हो जाती है बहुत बोझिल टाइप की हो जाती है थेक है न तो इस थकावत और बोर्यत से बचाने के लिए आपको सिक्षण कारे में कभी कबाद क्या होता है मनोरंजन भी पैदा करना होता है जिससे वो इसका भरपूर आनन ले सके तो इसी को क्या बोलते हैं दोस्तों मनोरंजन का सिद्धान इसके बाद सबसे important वेक्तिकत भिन्यता का सिद्धान यानि कि principle of individual difference मैंने पहले ही बताया आपको इसलिए जो भी सिक्षण कारे है वो हमेशा छात्रों की वेक्तिकत भिन्यताओं को ध्यान में रखकर ही किया जा सके किया जाना चाहिए ठीक है ना तब ही क्या होगा कि जो आपके औस चात्रे हैं उनको भी संतुष्टी मिलेगी और साथ में कमजोर और मेधावी छात्रे हैं उनको भी हानी नहीं होगी हमेशा सिक्षण कारे आपका इस तरीके से होना चीए कि आप उसमें वेक्तिकत भिन्यताओं को ध्यान में रखें ठीक है इसके बाद आता है अगला उप्चारात्मक सिक्षण का सिध्धान यानि प्रिंसिपल ओफ रिमेडियल टीचिंग ठीक अब होता गया है कि दोस्तों जो चात्र होते हैं वो जन्रली कक्षा में कमजोर होते हैं तो ऐसा होता है एसा सिक्षण क्रियाओं में गल्ती के कारण भी हो सकता है तो अध्यापक को क्या करना चीए वो चात्रों की इन समस्याओं को पता लगाए और अपनी भूल को सुधार कर चात्रों के लिए एक विशेश उपचारात्मक सिक्षन की व्यवस्था करें यानि कि उनके लिए एक remedial teaching वो दे सकता है आप में से कई लोग अगर teaching करते होंगे तो स्कूल में भी remedial teaching करी जाती है जो कि विशेश कर कमजोड चात्रों के लिए की जाती है इसके बाद अगला क्या आता है दोस्तों पुनर्बलन का सिद्दान यानि कि principle of reinforcement अब पुनर्बलन का आर्थि क्या होता है दोस्तों यानि कि छात्रों के सामने ऐसी रुकावटों को हटाना या ऐसे उद्धीपनों को प्रस्तुत करना जिससे चात्रों की क्या हो दोस्तों अनुक्रिया बड़े यानि कि response बड़े पुनर्बलन का मतलब ही यह है न कि आप ऐसे उद्धीपन का प्रयोग करेंगे तो इससे उनकी अनुक्रिया की संभावना क्या हो जाती दोस्तों और बढ़ जाती तो इसी को क्या बोलते हैं पुनरबलन का सिध्धान ठीक है इसके बाद आता है अगला इंद्रिये परसिक्षण का सिध्धान यानि कि प्रिंसिपल ओफ ट्रेनिंग टू सैंसिस ठीक तो ज्यान को प्राप्तिक करने के लिए पांचो ज्यान इंद् को विक्सित होने का अवसर मिलें तो उसी को क्या बोलते हैं इंद्रिये परसिक्षण का सिध्धान यानि कि प्रिंसिपल ओफ ट्रेनिंग टू सैंसिस है ना तो यह काफी इंपोर्टेंट है और इसके बाद लास्ट में क्या आता है दोस्तों सहानुभूति का सिध्धान य यानि कि छात्र आपसे प्रेम करने लगते हैं यानि कि आपके निकट आते हैं ठीक है ना और अध्यापक क्या कर सकता है उनकी आवश्यक्ताओं क्योंकि जब आपके निकट आ गए हैं तो होगा क्या कि आप उनके आवश्यक्ताओं को जानकर उनके लिए समोचित सिक्षण की व्यवस्ता कर सकते हैं ठीक है ना तो दोस्तों ये थे आपके सिक्षण के मनोवग्यानिक सिद्धान्त तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही अभी ये चैप्टर पूरा नहीं हुआ है ये टॉपिक अभी पूरा नहीं है, हुआ है, अभी हम सिक्षण सूत्र के बारे में भी बताएंगे और definitely सिक्षण के उद्देशे के बारे में भी discuss करेंगे, ठीक है ना, तो अभी इसका second part जल्दी आएगा, तो फिलाल, take care and goodbye.